कि नमस्का दोस्तों मैं राजी उसेन इंटरनेंस बिजनिस ट्रेनर एंड मोटिवेस्ट लूइश स्पीकर दोस्ते में स्वागित करता हूं आप सब का आपके अपनी यूट्यूब चैनल जहां पर इंपोर्ट फिर नोज को हम खिर्टी कल नहीं सिंपल बनाते हैं तो फ्रें नेपाल उसमें नमबर वन पर आता है नेपाल जितना भी इमपर्ट करता है उसमें 65 परशंट वह हिंदूस्तान से ही इंपर्ट करता है तो नेपाल के साथ में हमारा अच्छा बोन्डिंग है, अच्छी friendship है, अच्छी relation है, यह सेक्ट नमबर पे भूटान अता है, भूटान पे काफिक उच रहा हम से इम्पोर्ट करता है, थार्ड नमबर पे बांगलादेश आता है, और फॉर्थ नमबर पे पाकिस्तान आता है, पाकिस्तान में इम्पोर्ट कि बिल्कुल कम हो गया है मतलब के हिसाब से आपको दिखाए दे रहा है यानि हम बोल सकते हैं कि पाकिस्तान से हमारा वैपा लगभग लगभग बंद ही है आगर हम प्रॉसेस की बात करें यह वह कौन-कौन से स्टेप से तो आपको 10 क्रांतिकारी दस ऐसे क्रांतिकारी उपा पर आता है अगर में स्टैप की बात करना तो तुससे पहले में बता दो कि नहीं होता है और आफ-फ्लाइन का सीडियूल है अभी 12 ओक्टूबर टो 19 ओक्टूबर जो की इविनिंग 526 होता है टोटल 8 डेस के लिए और ऑफ-फ्लाइन का ट्रेनिंग है वो दिल्ली में होता के बायर को verify कैसे करते हैं को फोर्ज सो कैसे निगोशेट करते हैं स्टैप लें 15 यस वीब ले सकते हैं तो लिए स्टैप नमबर 1 के अगर बात करें तो सबसे पहले स्टैप आता है, स्टैप नमबर 1 सेलेक्ट यॉरप्डक्ट आए थो ौप कोई प्रफुलम आरे एकनल रहे है तो यहाद के लिए हमारा प garage वीडियो भी het जो कि 10 questions उसमें दिखाएगा कि what are the factors need to be considered by selecting your product तो हम अपने training में सिखाते हैं आप उसको join कर सकते हैं सेकिन नमबर step की बात करो step number two step number two में आता find buyer अगर हम buyer की बात करें अगर हम नेपाल का example ले लेते हैं how to find buyer in Nepal उसका भी अलग से हमारा वीडियो है हमारे चैनल पर अगर वह आपने नहीं देखा तो उसको भी आप देख सकते हैं how to find buyer in Nepal क्योंकि Nepal क्या है हमारे around five states के साथ में border share करता है जो यहां से बहुत ज़्यादे quantity में by truck export होता है तो basically जो buyer find करना है वो buyer आप find कर सकते हैं और प्रदेश से लोग जाते हैं सिक्किन से जाते हैं कौन-कौन से बोडर करेंगे कस्टम इस होता है आपके पास पड़ता है जिसे उत्र प्रदेश से पड़ता है यू के मतलब यूनाइटेग किडम नहीं यू के मतलब उत्राखंट जहां से मैं करता है यहां से बोर्डश करता है और बिहार लिए से करता है बिहारं बॉद्ध करता है वेस्ट बंगूला दानेपाल तो इतने सारे üranaんなarum Fएți भाईफ के साथ में ओडार करता है तो बहुत स्व into startups NEP देख सकते हैं हमारे दिख सकते हैं अगर बायर आपका प्राइज जाद है तो उसको बोलेगा प्राइज बहुत ज़्यादा है ज़ह तुड़ा अप्शनवागा 15 पॉल सब्सक्राइज करता है कि आप वायर को कैसे करते हैं वह हमारा वीडियो आप जरूर देख सकते हैं स्टैप नमबर फॉर की बात करते हूं गेट एक्सपोर्ट ओडर आपको एक्सपोर्ट ओडर जब आप सब डील कर लेते हैं उससे प्राइसिंग वगरे भी पूछ लेते कि कौन सा इनकोटम रहेगा कौन सा पेमिंट रहेगा वह सब आप पूछ लेते हैं सारा कैलकुलेशन कर लेते हैं 100% एडवांस वह आगे हम ब मत दीजे मेरा हाथ जोड के नमर निवदन हैं हमारे जो इंडियन हिंदुस्तानी भाई बहने उनसे नमर निवेदन हैं कि आप बिल्कुल भी उधार मत दीजे बिल्कुल भी क्रेडिट मत दीजे आप चाइना से मुझे पांच रुपे का सामान कुछ उधार लाके आइड़न नो आप ही बोलेंगे आपने एक्स्पिरिंस भी किया होगा आप कुछ उधार लेके दिखाएए मुझे जब आप उधार नहीं ले सकते तो आप उधार दे कैसे सकते मुझे यह समझ में नहीं आता है आपको उधार देना नहीं है अगर कुछ आपको रिलेक्शे सिंधा दिपने उपर कॉनफेनस नहीं है जिसको अपने ऊपर विश्वास नहीं अगर आपको अपने ऊपर विश्वास होगा तो please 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 don't give any credit आप credit देंगे दिक्कत आपके साथ हो सकती मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि credit देनी के बाद पैसा नहीं आता है बट एक chances रहते हैं कि पैसा ना आए या फिर कुछ और दिक्कते आए लेकिन इसमें सबसे एडवांस देदो आधा रिस्क आपका आधा रिस्क हमारा और जो वह रिस्क है 50 परसेंट भी वह भी हम कंट्रोल करेंगे थ्रू डूकुमेंट्स वाया बैंक सिंपल सेफेस्ट मेथर्ड दूसरी किसी उसमें जाना ही नहीं हमारी पॉलिसी अपनी कंपनी की फ़र्म पॉलिशी बना के रखो उधार बिलकुल देना नहीं अगर देना भी तो उल्ले 50 परसेंट वह भी एल्सी के थुरू डारेक नहीं एलसी के थुरू इस्टैप नमब परने कि चाहिए या फीर इंडीयन रेलवे की सर्विशी होती है जो की पर्टिकुलर बॉर्डर तक तो आपका समान पहुचाई देती है अगर आपको दिली से दिली से नेपाल बॉर्डर तक लेके जाना तो दिली से उत्तर प्रदेश का यह गोरखपुर के पास पढ़ता कि सर्वीस नहीं थी अभी तो डबल डेक आपको दिखाइब रहा है कि एक ट्रेन है ट्रेन के ऊपर एक जो कंटेनर कंटेनर रखा है एक लाइन फिर एक उसके उपर एक रखावा है दो डबल डेक उसको बोलते हैं जिसे कि कहीं बापने मुंबई वगड़ा में कहीं बाद ब तो उतने डबे उसमें एक्स्रेंड कर दी तो लंबी सर्विस देती है क्योंकि टाइम पर तो उसी पर पोचना है इसाक दैंसे पर पहसे हैं उत्रप्रदेश से उत्राखन जाते हैं हम बस में को कोई नहीं रोकता लेकिन जो ट्रक वाले रहते हैं, ट्रक ड्रक ड्रैवर रहते हैं, कुछ पर्चीस ही लगा के महां ओफिस में खड़े रहते हैं, तो basically हम अपने लाइव अपनी आखों से देखते हैं, कि उस तरह की से वो क्या कर रहे हैं, एक स्टेट से दूसरे स्टेट जब ले जा रहे हैं तो उनको वहां पे एंट्री करानी पड़ती है, ऐसे ही कस्टम क्लियंस के लिए भी लाइन लगी रहती है, बोर्डर पे आप चेक भी कर सकते हैं, सिंपल से, सेम तरिका होता है, कोई ज़्यादर डिफरेंस नहीं, नेपाल में करो, भूटान में करो, बांगलादेश में कर करना है, बोर्डर पे करना है, लेंड बोर्डर पे, चेक भी का ढूंडना है, आइसी डी या फिर सी पोर्ट का सी ये आपको नहीं लगेगा, अगर मैं बात करूं, आपको उसे इवे बिल लेना, जिसे बिल ओ लेडिंग हो गया, एर वे बिल आपको जब आपको बाई करना है, यह निए बैंक रिलाइजेशन सर्टिफिकेट, कई बार ऐसा रहता है, नेपाल के साथ हमारा वेपार होता है, तो उन्डियन करनसी में, क्योंकि इंडियन रुपीज भी चलते हैं, इंडियन करनसी में बंदे को पेमेंट कर दिया, उसके घर पे आके पेमेंट कर पेमेंट कर दिया, तो बैंक में रिकोर्ड नहीं हुआ, फिर आर बिया से आजाता है, नोटिस, तो बैसिकली वैसा नहीं करना है, क्योंकि आप हमारे साथ कनेक्टिड है, आप हमारा चैनल देखते हैं, हमारे वीवर हैं, और कोई हमारा जो आप में से ट्रेनिंग लिए है उनको भी इसके बारे में पता होगा, अगर हमारे continuous वीवर हैं, तो आपको यह जुरूर आइडिया होगा, कि complete cycle process करने के लिए आपको last step आता है, EBRC यानि BRC जो पहले था, bank realization certificate, तो friends अगड़ी वीडियो आपको पसंद आई, जुरू आप इसको like कीजे, अपने friends से family में इस करते रिये, grow करते रिये और हिंदुस्तान का export बढ़ाने में मारी मदद किजिए, let's do export together, thank you, thank you very much.